हेलो एवरीवन, आज हम चैप्टर THE LAST LESSON की एक्सप्लेनेशन को समझेंगे। THE LAST LESSON CLASS 12 का लेसन है, ENGLISH का, फ्लैमिंगो बुक का। एक बहुत ही ब्यूटीफुल लेसन है जिसमें कि मदर टंग के बारे में, लैंग्वेज के बारे में बहुत अच्छे से बताया गया है। अब मदर टंग की इम्पोर्टेंस क्या है वो हम इस लेसन के थ्रू समझेंगे। इस लेसन में स्टार्टिंग में ये बताया गया है कि प्रशिया और जर्मनी के बीच जब वॉर चल रही थी तब प्रशिया जर्मनी से हार गया था। तो प्रशियंस पर ये रूल इम्पोज हुआ था कि वो आज के बाद जर्मन लैंग्वेज ना तो बोल पाएंगे और ना ही सीख पाएंगे। तो इस रूल के चलते वहाँ पर क्या असर हुआ और वहाँ के एक टीचर ने कैसे एक्सप्रेस किया अपना ग्रीफ, अपना दुख क्लासरूम में, वही इस लेसन में हम लोग आज समझेंगे। अब इस लेसन में टू मेन कैरेक्टर्स हैं। एक है मिस्टर एम हैमल जो कि टीचर हैं, फ्रेंच टीचर, फ्रेंच लैंग्वेज के टीचर हैं फ्रांस के। एंड जो एक छोटा बच्चा है उसका नाम है फ्रांस, जो कि फ्रांस का ही रहने वाला है। और इस टीचर और इस बच्चे के बीच क्या बात होती है वो इस लेसन में हम आज समझेंगे। तो स्टार्टिंग में दिखाते हैं कि फ्रांस नाम का बच्चा, फ्रांस नाम का बच्चा स्कूल नहीं जाना चाह रहा है आज। अब नॉर्मली सभी बच्चों के साथ ये चीज़ होती है कि बच्चे नॉर्मली कोशिश करते हैं कि किसी तरह आज छुट्टी हो जाए और आज हम स्कूल ना जाएं। तो यही चीज़ उस बच्चे के साथ भी हो रही है। वो देखता है कि आसपास का माहौल बहुत ही चार्मिंग है, बर्ड्स आर चर्पिंग, पक्षी चहचहा रहे हैं, soldiers are drilling, soldiers drill कर रहे हैं, तो उसे सब कुछ बहुत मनमोहक लग रहा होता है, सब अच्छा लग रहा होता है क्योंकि उसे स्कूल अच्छा नहीं लग रहा होता है जाना। तो वो कोशिश कर रहा होता है कि वो सोचता है आज मैं इधर उधर घूमते हुए दिन बिता देता हूँ, आज मैं स्कूल नहीं जाता हूँ। तो यही सोचते सोचते अचानक फिर उसके माइंड में ये बात आती है कि नहीं, ये गलत होगा, स्कूल बंक करना गलत होगा, क्योंकि उसने आज होमवर्क नहीं किया था जो कि उसके टीचर मिस्टर एम हैमल ने उसको पार्टिसिपल्स टॉपिक के रूल्स लर्न करने के लिए दिए थे। इसी वजह से वो स्कूल नहीं जा पा रहा था कि टीचर से मुझे डांट खानी पड़ेगी। अब वो ये सोचता है कि नहीं, मुझे अगर मैंने होमवर्क नहीं भी किया है तो भी इट इज़ नॉट एथिकल कि मैं स्कूल बंक करूं। तो वो सोचता है कि नहीं, मुझे जाना है। तो वो डिसाइड कर लेता है मन ही मन कि मुझे जाना है। अब वो आगे बढ़ता है, आगे बढ़ता है तो स्कूल कैंपस के बाहर उसे एक बुलेटिन बोर्ड नज़र आता है। बुलेटिन बोर्ड वो होता है जिस पे कि न्यूज़ हाईलाइट होती हैं। अब वो ज़माना था, वहाँ पर सोशल मीडिया, न्यूज़पेपर, टीवी, ये सब चीज़ें अवेलेबल नहीं थी, तो वहाँ पर लोगों को न्यूज़ कहाँ से मिलती थी? बुलेटिन बोर्ड पर ही डिस्प्ले की जाती थी न्यूज़। वॉर से रिलेटेड न्यूज़ जो मेन हाईलाइट्स होती थी वो सभी उन्हें बुलेटिन बोर्ड पर ही डिस्प्ले होती थी, तो वहाँ से वो लोग देखते थे। तो उस दिन फ्रांस नोटिस करता है कि आज तो बुलेटिन बोर्ड पर बहुत ज़्यादा भीड़ है, बहुत लोग इकट्ठा हुए हैं, बट ऑलरेडी वो थोड़ा लेट हो चुका था तो वो ज़्यादा ध्यान नहीं देता है और इसी चलते हुए वो आगे बढ़ता है। तो एक आदमी उसे, एक ब्लैकस्मिथ उसे आवाज़ लगा के कहता है कि फ्रांस इतनी जल्दी में कहाँ जा रहे हो, बहुत टाइम है तुम्हारे पास, आराम से जाओ। वो समझ नहीं पाता कि उसने ऐसा क्यों कहा, क्योंकि वो तो ऑलरेडी लेट था, बट स्टिल वो उसको भी इग्नोर करता है और आगे अपने क्लासरूम की तरफ जाने लगता है। अब वो आगे जाता है तो क्या एक्सपेक्ट करता है कि वही शोर उसे सुनने को मिलेगा जो नॉर्मली क्लासरूम के बाहर होता है, डेस्क को ओपन क्लोज करने का शोर, टीचर का रूलर डेस्क पे बीट करने का शोर। बट उस दिन ऐसा कुछ नहीं था, डिस्टर्बेंस थी नहीं, बाहर कोई शोर नहीं आ रहा था। तो उसको थोड़ा स्ट्रेंज लगता है कि आज ऐसा क्यों है कि यहाँ पर शोर नहीं सुन रहा है, बट स्टिल वो सोचता है कि चलो खैर देखते हैं। तो वो अंदर जाने के लिए जैसे ही परमिशन लेता है टीचर से, तो उसे एक्सपेक्टेड था कि टीचर उसे गुस्सा करेंगे क्योंकि वो लेट था, बट ऐसा कुछ नहीं होता है। मिस्टर हैमल उसे गुस्सा नहीं करते और आराम से कहते हैं Franz come and take your seat. तो ये भी थोड़ा अनएक्सपेक्टेड था, तो उसको काफ़ी अनयूजुअल चीज़ें दिख रही थी उस दिन। अब वो जाके बैठता है और क्या नोटिस करता है, क्लासरूम पूरा फिल्ड है, सब लोग बैठे हैं, बैक बेंचेस पे विलेजर्स बैठे हैं आज। अब ये विलेजर्स क्यों हैं वो सोचता है, former mayor of that town, उस दिन वो भी बैठे थे, जो मेयर हैं वो बैठे थे, पोस्ट मास्टर, विलेजेस, विलेजर्स, तो ये सब लोग भी थे प्लस स्टूडेंट्स भी थे, और सब बहुत ही साइलेंटली बैठे थे, बहुत सिंसियरली बैठे थे, कोई शोर नहीं हो रहा था। तो उसे थोड़ा अजीब लगता है। और एक चीज़ और वो नोटिस करता है कि मिस्टर एम हैमल बहुत ही वेल ड्रेस्ड थे उस दिन। उन्होंने एक फ्रिल्ड शर्ट पहनी थी, ग्रीन कलर का कोट पहना हुआ था, और उस वो ख़ास ओकेजन्स पे ऐसी ड्रेसेस पहनते थे जैसे कोई इंस्पेक्शन हो या कोई प्राइस डिस्ट्रीब्यूशन फंक्शन हो, बट उस दिन उन्होंने ऐसे वो वेल ड्रेस्ड क्यों थे ये फ्रांस सोच रहा था। तो फिर क्या होता है, वो सोच ही रहा होता है और वो लेकिन बैठ जाता है। अब मिस्टर एम हैमल अपनी चेयर पे फर्मली बैठे होते हैं, बहुत ही साइलेंटली, सिंसियरली, गंभीर बैठे होते हैं। तो वो फर्मली अनाउंस करते हैं कि today will be the last lesson of French language. वो कहते हैं कि आज का जो हमारा लेसन होगा फ्रेंच लैंग्वेज से रिलेटेड, वो LAST LESSON होगा। अब ये स्टेटमेंट जो है फ्रांस को बहुत शॉकिंग लगती है, बहुत ज़्यादा शॉकिंग। वो सिहर जाता है ये स्टेटमेंट सुन के, क्योंकि उसे ये चीज़ पता थी कि उसने फ्रेंच लैंग्वेज को कभी बहुत ध्यान से समझा ही नहीं था, उसने हमेशा फॉर ग्रांटेड लिया था उसको, वो बहुत ज़्यादा ध्यान नहीं देता था, होमवर्क जो भी मिलता था लैंग्वेज से रिलेटेड वो उसे पोस्टपोन कर देता था, डिले कर देता था कि मैं कल, कल कर लूँगा, परसों कर लूँगा। तो आज उसे एकदम से ऐसे झटका लगा कि ये आज LAST LESSON है, it means I will never be able to learn language more clearly. उसको लगता है कि मैं अब समझ ही नहीं पाऊँगा कभी। तो उसे समझ, समझ धीरे धीरे बात करने से, इधर उधर की बात सुनने से उसे समझ आ जाता है कि तभी बुलेटिन बोर्ड पर इतनी भीड़ थी कि वहाँ पर लोग ये, ये वाला जो ऑर्डर है जो कि बर्लिन से आया था, जर्मनी की कैपिटल है बर्लिन, वहाँ से ये ऑर्डर इम्पोज हुआ था कि आज के बाद फ्रांस में ना तो फ्रेंच लैंग्वेज बोली जाएगी, ना सिखाई जाएगी, ना पढ़ी जाएगी।
तो बहुत शॉकिंग लगता है, बहुत डिसअपॉइंटेड हो जाता है वो ये वाली बात सुन के मिस्टर एम हैमल की। बट एनी हाउ वो बैठा रहता है, सोचता रहता है। फिर क्या होता है, मिस्टर एम हैमल सबको एक जैसी नोटबुक्स डिस्ट्रीब्यूट करते हैं, बिल्कुल सेम एक जैसी नोटबुक्स, और वो सारी नोटबुक्स ऐसे लग रही थी जैसे क्लासरूम में सबने फ्लैग्स पकड़े हों एक जैसे। तो एक there was an air of patriotism, देशभक्ति की हवा थी उस दिन क्लास में। वो सब विलेजर्स मिस्टर एम हैमल को थैंक्स कहने आए थे, दे वर वेरी थैंकफुल। वो कहने आए थे कि आपने फोर्टी ईयर्स टीचिंग की है फ्रेंच लैंग्वेज की, हम सबको सिखाया है, स्कूल को फोर्टी इयर्स दिए हैं, तो इसलिए वो सब उसे थैंक्स कहने, उस, उनको ऑनर करने आए थे उस दिन मिस्टर एम हैमल को। और मिस्टर एम हैमल भी बहुत ज़्यादा उस दिन डिसअपॉइंटेड थे, सैड थे कि आज के बाद मैं ये पढ़ा नहीं पाऊँगा। अब वो मिस्टर एम हैमल स्टार्ट करते हैं उनको पढ़ाना, जितने भी लोग क्लासरूम में प्रेजेंट थे, बहुत सिंसियरली, ऐसा लग रहा था जैसे वो आज सारी नॉलेज इम्पार्ट कर देंगे, उन्हें जितना भी लैंग्वेज के बारे में आता है वो सब कुछ आगे देना चाहते थे। तो बहुत सिंसियरली वो लेक्चर्स दे रहे थे और सभी लोग बहुत ही यूनिफॉर्मिटी में, यूनिसन, बहुत इक्वल आवाज़ में सभी लोग लेसन्स पढ़ रहे थे। अब टर्न आती है फ्रांस की, जब मिस्टर एम हैमल उसे खड़ा करके उससे पूछते हैं कि आप ये बताओ आपने पार्टिसिपल का होमवर्क किया या नहीं। एज एक्सपेक्टेड फ्रांस तो वैसे ही डर रहा था उस चीज़ के लिए। तो फ्रांस खड़ा होता है, आंसर देता है और थोड़ा फंबल करता है because he was not prepared, उसको नहीं थी तैयारी। तो मिस्टर एम हैमल उसे गुस्सा नहीं करते हैं, वो उसे आराम से कहते हैं कि Franz it is not your fault, ये तुम्हारी गलती नहीं है, इसके लिए मैं भी जिम्मेदार हूँ और तुम्हारे पेरेंट्स भी कुछ हद तक जिम्मेदार हैं। और फिर वो दो कन्फेशंस करते हैं अपने लिए। कन्फेशन होता है अपनी गलती मानना। तो वो कन्फेशंस करते हैं कि जब भी मेरा फिशिंग का मन करता था, मेरा कहीं जाने का मन करता था, पढ़ाने का मन नहीं करता था, तो मैं तुम लोगों की हॉलीडे कर देता था और मैं हॉलीडे, मैं अपनी फ़िशिंग के लिए चला जाता था। एक तो ये चीज़, और दूसरी चीज़ ये कि जब भी आ, कभी मुझे आ, मन नहीं होता था कि मैं अपने प्लांट्स को वाटर, वाटर करूं, आ, तो मैं तुम लोगों को ये टास्क दे देता था कि मेरे घर पर जाके आप प्लांट्स को वाटर कर दो, तो पानी दे दो। अब उसको ये दो चीज़ें लगी कि हाँ, इस शायद इन दो वजह से भी कभी कई बार इन बच्चों के लेसन्स मिस हो जाया करते थे। तो वो यही चीज़ें कन्फेस करते हैं, कन्फेशन करते हैं। प्लस वो बच्चों के पेरेंट्स के लिए भी ये कहते हैं कि उनको अर्निंग ज़्यादा चाहिए थी, तो वो कई बार बच्चों को स्कूल ना भेजकर उनके लेसन्स मिस करवाते थे और उन्हें फार्म्स पर, खेतों में, फील्ड्स में भेजकर अर्निंग के लिए, काम के लिए भेज देते थे कि जाओ और वहाँ काम करो और जिससे हमें एक्स्ट्रा पैसे मिलेंगे। तो वो ये कहते हैं कि फ्रांस, ये पार्टिसिपल टॉपिक अगर तुम्हें नहीं आता है तो ये तुम्हारा फॉल्ट नहीं है, ये मेरा भी फॉल्ट है, टीचर का भी है, प्लस तुम्हारे पेरेंट्स का भी है और कुछ हद तक बच्चे का भी है, क्योंकि उसने कभी सिंसियरली होमवर्क किया ही नहीं, कभी सिंसियरली पढ़ने की कोशिश नहीं की। तो ये कन्फेशंस उस दिन वो बहुत सीरियस थे, तो वो सब चीज़ों को एनालिसिस कर रहे थे कि ऐसा क्यों हुआ। अब फ्रांस बैठ जाता है, उसके बाद क्या होता है, वही लेक्चर वो डिलीवर कर रहे होते हैं मिस्टर हैमल, एंड सब लोग पढ़ रहे होते हैं। पूरी क्लास में पिन ड्रॉप साइलेंस होती है, सिर्फ स्क्रैचिंग ऑफ पेन्स की आवाज़ आ रही होती है, पेन से लिखने की आवाज़ आ रही होती है और कोई आवाज़ नहीं आ रही होती है। तो इसी शांति के बीच फ्रांस का ध्यान जाता है कि छत पर से पिजन्स की आवाज़ आ रही है, कू कू की साउंड आ रही है पिजन्स की। <clears throat> तो पिजन्स की आवाज़ सुन के फ्रांस के मन में एक ये बात आती है, वो ये सोचते हैं कि ह्यूमन बींग्स पे तो जर्मनी ये इम्पोज कर रहा है कि आप लोग आज के बाद ना फ्रेंच बोलेंगे, ना फ्रेंच पढ़ेंगे, ना लिखेंगे, लेकिन क्या बर्ड्स और एनिमल्स पे भी वो ये रूल्स इम्पोज कर सकता है? क्या फोर्सफुली उनको भी कह सकता है? ऐसा नहीं हो सकता। तो बर्ड्स और एनिमल्स कितने फ्री हैं, फ्रांस हेल्पलेस फील करते हैं उस वक्त कि हम इतने बंधे हुए क्यों हैं, हम पर ये रूल क्यों। बर्ड्स और एनिमल्स को तो कोई फोर्स नहीं करता, वो तो खुले में अपनी भाषा में आराम से बातें करेंगे, अपने तरीके से जिएंगे, लेकिन हम ह्यूमन बींग्स पे ये चीज़ फोर्सफुली वो लोग इम्पोज कर रहे हैं, लागू कर रहे हैं। तो ये चीज़ फ्रांस सोचते हैं और उनको फॉर्चुनेट मानते हैं पिजन्स को कि उनकी कू कू साउंड उनसे कोई नहीं छीन रहा है। अब इसी दौरान फिर मिस्टर हैमल लैंग्वेज के इम्पोर्टेंस के बारे में क्लास को बताते हैं। वो ये कहते हैं कि language is the most important weapon if you want to win a battle. अगर आप कोई वॉर या कोई लड़ाई जीतना चाहते हो तो लैंग्वेज उसमें मोस्ट इम्पॉर्टेंट वेपन है, टूल है, हथियार है। कैसे? क्योंकि हम बात करेंगे, हम कम्युनिकेट करेंगे एक दूसरे से, तो अपनी भाषा आती होगी, अपनी मदर टंग आती होगी, तभी कर पाएंगे। और अगर हमें कोई स्ट्रैटेजी बनानी है, प्लान बनाना है, रिटर्न में कोई काम करना है, तो भी हमें भाषा का आना बहुत ज़रूरी है। तो वो कहते हैं कि अगर हम अपनी भाषा में, अपनी लैंग्वेज में, मदर टंग में वीक हैं, तो हम कोई भी लड़ाई जीत नहीं पाएंगे, क्योंकि आगे जाके कल से जैसे ये लैंग्वेज हमें जर्मनी सिखाई जाएगी तो वो तो हमारी मदर टंग है नहीं, तो वहाँ के लोग भी हम पर हंसेंगे कि देखो इन लोगों की मदर टंग ही इनको नहीं आती है, ये लोग उसमें ही वीक हैं। तो वो कहते हैं, सभी को मैसेज देते हैं जितने भी लोग क्लास में होते हैं कि अपनी भाषा को कभी मत छोड़ना, इस पर हमेशा फोकस रखना, क्योंकि यही वो चीज़ है जो तुम्हें हर लड़ाई में, हर प्रिजन की की अवेलेबल करवाएगी।
हर मतलब जैसे आप मान लीजिए किसी एक तरह की जेल में है तो उसकी अगर कोई की है तो वो भाषा है। तो कहने का मतलब ये है कि हम किसी मुश्किल से जैस कभी भी निकलेंगे तो वो भाषा के थ्रू, अपनी मदर टंग पे हमारी अगर कमांड होगी तो हम उसके थ्रू बाहर आएंगे। तो ये सब चीज़ें हो रही होती हैं। इतने में ही बारह बज जाते हैं और क्लास ओवर होने का, स्कूल ओवर होने का टाइम हो जाता है। तो जैसे ही बारह बजते हैं तो मिस्टर हैमल खड़े होते हैं अपनी सीट से, मीन्स थोड़ा सा टर्न करते हैं और बोर्ड पे लिखते हैं फ्रेंच में कुछ वर्ड्स, दो तीन वर्ड्स लिखते हैं, Vive la France, which means in English long live France. वो लिखते हैं लॉन्ग लिव फ्रांस, जिसका ट्रांसलेशन अगर हम ENGLISH में करें, क्योंकि उस दिन वो बहुत ज़्यादा फील कर रहे थे कि हमारा सेपरेशन हो रहा है अपनी मदर टंग से, तो वो बहुत ज़्यादा इमोशनल और सेंटिमेंटल हो गए थे और वो बोर्ड पर बड़ा बड़ा लिखते हैं लॉन्ग लिव फ्रांस और क्लास को इशारा करते हैं डिस्पर्सल के लिए कि अब क्लास ओवर हो गई है, डिस्पर्स, तो छुट्टी हो गई है। तो इसी के साथ चैप्टर फिनिश हो जाता है। एक्सप्लेनेशन अगर अच्छी लगी हो तो AVA CLASSES को सब्सक्राइब कर दीजिए, वीडियो को लाइक कर दीजिए। नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं आपसे किसी और लेसन के साथ। Have a nice day.